राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। परसों है रक्षाबंधन। अगर आप भी मेरी तरह टेंशन में आ रहे हैं कि रक्षाबंधन के दिन कौन सी मिठाई बनाएँ जो कि अपने बजट में भी आ जाए, सभी को पसंद भी आए और उसमें टाइम भी कम लगे, तो चलिए आज बना लेते हैं coconut laddu यानी कि बुरादे के लड्डू। यहाँ पर मैंने ये सूखा नारियल का बुरादा ले लिया है, साथ में मैंने यहाँ पर ये मिल्क पाउडर लिया है। सारा नहीं लगेगा, टेंशन मत लीजिए, बहुत थोड़ा थोड़ा सामान लगेगा। ये है एक खास इंग्रेडिएंट, ये है हमारा इलायची पाउडर। पूरी तैयारी कर दी है मैंने इन लड्डू को बनाने का, एकदम एक्यूरेट मेजरमेंट आपको मैं देने जा रही हूँ। तो जिसके लिए मैंने यहाँ पर ये अपना मेजरिंग कप ले लिया है। तो मैं यहाँ पर ये बढ़िया से भर के तीन कप ले लूँगी नारियल का बुरादा और इसको मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। उसके बाद यहाँ पर गैस को ऑन कर दिया है, फ्लेम कर दिया है लो और मीडियम के बीच में। यहाँ पे हम डाल देते हैं दो छोटा चम्मच के जितना घी। घी यहाँ पर टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो डालें, नहीं तो आप रहने भी दे सकते हैं, यानी स्किप भी कर सकते हैं। साथ में मैंने यहाँ पर ये नारियल का बुरादा भी डाल दिया है और गैस का फ्लेम कर दिया है लो और मीडियम के बीच में। इसको हमें तीन से चार मिनट के लिए अच्छा सा भून लेना है। तो मैं इसका कच्चापन थोड़ा पसंद सा कम करती हूँ, मतलब मुझे इसका कच्चापन पसंद नहीं आता है। मैंने इसको चार से पाँच मिनट के लिए हल्का सा गुलाबी होने तक भून लिया है। इस तरीके से हल्का सा भून लिया जाता है तो लड्डू का टेस्ट बढ़ जाता है। यहाँ पर हम डेढ़ कप के जितना दूध डाल देंगे। मैंने यहाँ पर ये फुल क्रीम वाले दूध का इस्तेमाल किया है और अब हमें इसको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। दो से तीन मिनट के लिए, या जब तक ये दूध अच्छे से इसमें अब्जॉर्ब नहीं हो जाता है, जब तक हमें इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से पकासा लेना है। तो यहाँ पर देखिए दूध बिल्कुल ख़त्म हो चुका है और जो ये मिश्रण सा था हमारा एकदम बाइंड सा होने लगा है। देखिए कुछ इस तरीके का। लेकिन इसको अभी हम छोड़ेंगे नहीं, हम यहाँ पर आगे डालेंगे मीठा। तो मैंने यहाँ पर तीन चौथाई कप के जितनी चीनी डाल दी है। आप एक कप के जितनी भी चीनी डाल सकते हैं, डेढ़ कप के जितनी चीनी भी डाल सकते हैं, बट मैं आपको बोलूँगी कि इसमें मीठा थोड़ा सा कम ही रखिएगा तो खाने में ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। नहीं तो लड्डू जब ज़्यादा मीठे हो जाते हैं तो नारियल का टेस्ट ऑटोमेटिक ही ख़त्म हो जाता है। उसके बाद मैं यहाँ पर लड्डू बनाई रही थी, बीच में आ गई मेरी बेटी। तो इसने पंद्रह अगस्त के दिन पार्टिसिपेट किया था स्कूल के फंक्शन में, तो ये डांस कर रही है, वही क्लिप ये मुझे दिखा रही थी। मैंने सोचा आपको भी दिखा देती हूँ, अच्छे मोमेंट है। उसके बाद आ जाते हैं अपनी कढ़ाई के पास। तो यहाँ पर देखिए जो चीनी है ना वो भी इसमें घुलने लगी है और जैसे जैसे यहाँ पर चीनी घुलने लगेगी आपको जो ये मिश्रण है हल्का सा पतला सा नज़र आने लगेगा। तो आपको गैस का फ्लेम मीडियम सा कर देना है, मतलब मीडियम टू लो के बीच में रखना है और बिल्कुल चीनी घुलने तक इसको पका लेना है। लास्ट में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक कप के जितना मिल्क पाउडर। आप यहाँ पर एक कप मिल्क पाउडर डाल सकते हैं, आधा कप भी डाल सकते हैं, दो चम्मच के जितना भी डाल सकते हैं। यहाँ तक कि आप मिल्क पाउडर की जगह घर का खोया भी डाल सकते हैं या फिर दोनों ही चीज़ों को स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि ये इसके बिना बनेंगे नहीं, बढ़िया से बनके तैयार हो जाएंगे।
अब यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम एकदम लो कर दिया है और इसको दो से ढाई मिनट के लिए लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। जो हमारे मिल्क पाउडर हमने यहाँ पे डाला है ना तो इसमें लम्स भी बन सकते हैं। तो आपको ये अच्छे से मैश सा करते हुए चला देना है। एक चम्मच के जितना इलायची पाउडर डाल दिया है और इसको कर देते हैं मिक्स। तो जो ये हमारा मिश्रण है, ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप चाहे तो इसकी बर्फियाँ भी बना सकते हैं, आप इसके Laddu भी बना सकते हैं। तो मैं तो आज इसकी बिल्कुल Laddu ही बना रही हूँ। चेक कर रही हूँ कि कहीं पतला सा ना रह जाए और मेरे Laddu ख़राब ना हो जाए। बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो रहे हैं। रात के बज रहे हैं साढ़े नौ। <laughs> यकीन मानिए, साढ़े नौ बजे का टाइम हो रहा है। उधर देख रहे हैं ना, एक भगोना जो रखा हुआ है, उसमें मैंने दूध उबाल के रखा हुआ है। शाम के टाइम में ही दूध आता है। खाना वाना हो चुका है, बस थोड़े से बर्तन वगैरह रह रहे हैं। Laddu बनाने के बाद सोच रही हूँ साफ कर लूँगी। एक प्लेट को हल्का सा घी से ग्रीस कर लिया है और ये मिश्रण यहाँ पर हम निकाल लेते हैं। घी मैंने इसलिए लगाया है ताकि ये नीचे ना चिपके और हमारे Laddu वेस्ट ना होए, ठीक है ना। तो अब हमें क्या करना है, इसको बस चार से पाँच मिनट के लिए ही छोड़ना है, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा सूखा नारियल का बुरादा भी ले लिया है। हाथों पे थोड़ा सा घी डाल लेते हैं और Laddu सारे हमारे इवनली बने। तो मैंने यहाँ पर ये एक स्पून ले ली है, तो इसी से मैं ये सारा मिश्रण उठाती रहूँगी और Laddu बनाना शुरू कर दूँगी। इसके Laddu बहुत ही आसानी से बन जाते हैं, बिल्कुल भी जोर नहीं लगाना पड़ता है। आपने देखा, थोड़ा सा मिश्रण हाथ पे रखा, उसको बाइंड किया और थोड़ा सा इसकी शेप को इवन करते हुए हथेली में घुमा दिया। अब जो मार्केट में आप Laddu देखते हो उसके ऊपर ना ये गोले के बुरादे की कोटिंग से हुई रहती है, तभी तो पता चलता है कि नारियल के बुरादे के Laddu हैं। तो मैंने भी इसके ऊपर हल्की सी कोटिंग कर दी है। तो देखिए यहाँ पर ये Laddu ना बहुत ही आसानी से बन रहे हैं। इसका जो टेक्सचर एकदम मखमली है, मतलब बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट बन के तैयार हो रहे हैं। अभी तो ये मिश्रण भी काफ़ी ज़्यादा गर्म है, जैसे जैसे ठंडा होता चले जाएगा Laddu ऑटोमेटिक ही हमारे ये सेट होते चले जाएंगे। मतलब थोड़े से ना सेट हो जाते हैं ना, जम से जाते हैं, कुछ इस तरीके के होते चले जाएंगे। फिलहाल मैं तो इनको अभी यहाँ पे बना रही हूँ, लेकिन भोग में ये कल ही जाएंगे, पूरी रात का इनको टाइम मिल जाएगा अच्छे से। खाने में तो ये Laddu बहुत ही ज़्यादा सुपर डुपर टेस्टी लगते ही हैं। साथ में आप इसको महीने भर के लिए स्टोर भी कर सकते हो, बट स्टोर करने के लिए आपको फ्रिज की ही ज़रूरत होगी। एक बार बना के किसी भी एयर टाइट कंटेनर में, स्टील के कंटेनर में या फिर कांच के कंटेनर वगैरह में आप रख लोगे और उसका अच्छे से ढक्कन लगा दोगे और अपने फ्रिज में स्टोर कर लोगे। जब भी मन करे आप खाओगे। तो ये लीजिए हमारे Laddu बन के हो चुके हैं तैयार। अब मुझे यहाँ पर Laddu वगैरह बनाते बनाते काफ़ी टाइम हो चुका था, तो मेरे हस्बैंड मेरे साथ में लग गए हैं काम करने के लिए। एक Laddu मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, इसमें चिपचिपाहट नहीं है, अब मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छे ये Laddu बन के तैयार हुए हैं। अब मैं इसकी पैकिंग कर रही हूँ, यानी कि मैं इसको स्टोर कर रही हूँ। मैं तो महीने भर के लिए नहीं करूँगी, केवल रात रात के लिए कर रही हूँ, दिन निकलते के साथ ही ख़त्म होने वाले हैं। मैंने ये अपने बेटे का यानी कि अर्नव का ले लिया है लंच बॉक्स। जितने Laddu इसमें आए हैं मैंने रख लिए हैं, दो तीन बच गए थे वो मैंने साइड में रख लिए हैं। तो चलिए मैं इसको फ्रिज में रख के आती हूँ। अब आप बोलते हो वैसे मुझे अच्छा नहीं लगता ये सब दिखाना, लेकिन फिर भी मैं दिखा रही हूँ अगर मैं अपने यूट्यूब के काम को कवर कर पाती हूँ तो इसका बहुत बड़ा जो क्रेडिट है वो जाता है मेरे बच्चों को और मेरे हस्बैंड को। आप देख रहे हैं मैं अपनी रेसिपी शूट कर रही हूँ और मेरे हस्बैंड लग गए हैं काम को सिमटाने।